मैं आपको सिलेबस और एग्ज़ाम के बीच का रिलेशन बताता हूँ। अगर आप कहीं पर किसी अनजान व्यक्ति से मिले, दोनों में दोस्ती हो गई, आपको उसने अपने घर बुलाया, घर का रास्ता आपको नहीं पता, पूछते पूछते अगर आप उसके घर पहुँचेंगे तो काफ़ी टाइम लगेगा। वहीं अगर आपको उसके घर का रास्ता एग्जैक्ट पता हो तो इसी तरह अगर आप ग्रुप डी की एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो उसका रास्ता यानी सिलेबस आपको पता होना चाहिए, तभी आप जो है अपनी प्यारी सी मंजिल पर बहुत जल्दी पहुंच सकते हैं। बात करें हम ग्रुप डी के सिलेबस के बारे में तो जनरल अवेयरनेस 20 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उसके बाद मैथमेटिक्स के 25, जनरल साइंस के 25, उसके बाद रीजनिंग के जो है 30 जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें जनरल अवेयरनेस के बारे में तो इसमें जो है जितने भी पॉइंट है मैं सभी को बताते चलता हूँ। सबसे पहला है स्पोर्ट्स। स्पोर्ट्स से रिलेटेड यानी खेल जगत से रिलेटेड, जैसे कि फीफा है, ओलंपिक है, ये सभी खेल कहाँ होने वाले हैं, कुछ खिलाड़ियों के बारे में इनसे जो है पूछे जाते हैं। तो इसमें दो या तीन सवाल आपको यहाँ से मिलेगा। उसके बाद इकोनॉमिक्स से, यानी इकोनॉमिक्स से एक दो सवाल आपको देखने को मिलेगा। वहीं अगर कोई कंपनी के सीईओ है, चेयरमैन है, उसके बाद बात करें हम अपॉइंटमेंट के भारत में वर्तमान में कौन क्या है, ये सभी आप याद रख सकते हैं। इससे भी एक या दो सवाल जो है पूछे जाते हैं। चौथा टॉपिक है करंट अफेयर। करंट अफेयर्स जो है आठ से नौ सवाल करंट अफेयर से पूछे जाते हैं। अगर हम बात करें करंट अफेयर के बारे में, आपको पढ़ना कहाँ से है, तो पिछले जो है नौ महीने के आप करंट अफेयर पढ़ लें, ये जो है एग्ज़ाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और इनफ है नौ महीने तक के करंट अफेयर को। उसके बाद अगला पॉइंट है ज्योग्राफी। ज्योग्राफी से आपको दो तीन सवाल देखने को मिलेगा। उसके बाद वहीं पर अगला पॉइंट है हिस्ट्री के बारे में। हिस्ट्री से भी आपको दो से तीन सवाल देखने को मिलेगा। ओवरऑल अगर हम बात करें कि बुक्स कौन सा पढ़ना है तो बुक्स यहाँ पर आपको लूसेंट का पढ़ना होगा। लूसेंट जनरल नॉलेज आप पढ़ सकते हैं, ये भी काफ़ी जो है इनफ होता है इन एग्ज़ाम के लिए। उसके बाद अगर हम अलग एक और बुक के बारे में बात करें तो प्रतियोगिता दर्पण, ये दोनों बुक जो है जनरल अवेयरनेस के लिए ग्रुप डी के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप चाहे तो इस बुक, इन दोनों बुक्स को आप परचेज कर सकते हैं। उसके बाद अगला टॉपिक है मैथमेटिक्स के बारे में। मैथमेटिक्स में कौन कौन से टॉपिक्स हैं तो सबसे पहला है नंबर सिस्टम, इससे एक दो सवाल देखने को मिलेगा। उसके बाद बोर्ड मास है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अनुपात और समानुपात, इससे भी जो है दो तीन सवाल देखने को मिलता है, तो आप इसको अच्छा से पढ़ लें। ये जितनी भी मैं यहाँ पर चैप्टर आपको बताता हूँ इससे जो है ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं, इसलिए जो है इन पर आपका फोकस ज़्यादा होना चाहिए। बाकी अगर आप जितने भी चैप्टर हैं उन पर भी आप जो है अपना कमांड रख सकते हैं, क्योंकि कहीं से भी सवाल पूछे जा सकते हैं। उसके बाद अगर हम परसेंटेज की बात करें तो इससे दो तीन सवाल देखने को मिलेगा। उसके बाद अगला दो जो चैप्टर है ये काफ़ी एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, जैसे कि टाइम एंड वर्क, जिससे तीन से चार सवाल देखने को मिलेगा। उसके बाद time and distance, time and work and time and distance, ये ये जो दोनों जो चैप्टर है इससे लगभग आपको पाँच छः सवाल देखने को मिल सकता है। तो इसलिए इन दोनों चैप्टर को आप ठीक से पढ़ के जाएंगे। उसके बाद अगला चैप्टर है प्रॉफिट एंड लॉस, इससे भी एक या दो सवाल आपको देखने को मिल सकता है। बाकी चैप्टर्स जो कि एवरेज जो है सभी पूछे जाते हैं, आप उन सभी चैप्टर्स को जो है सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद अगला टॉपिक है जनरल साइंस के बारे में। जनरल साइंस से भी आपको बहुत सारे सवाल देखने को मिलेगा। बात करें हम फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो की, फिजिक्स से आपको सात से आठ क्वेश्चंस, केमिस्ट्री से आठ से दस क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेगा। केमिस्ट्री से अक्सर ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं इसमें। उसके बाद बायोलॉजी से जो है छः से सात आठ सवाल देखने को आपको मिल सकता है। वहीं पर अगर हम फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स में जो है आप जो है ज़्यादातर न्यूमेरिकल्स बना सकते हैं और बुक्स आप लूसेंट का पढ़ें, ये जो है आपके लिए काफ़ी इनफ रहने वाला है। वैसे भी टेंथ लेवल के ही जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आप टेंथ के जो है बुक्स को, बुक्स के जो ऑब्जेक्टिव सवाल है उसको अगर आप बनाएंगे तो आप आसानी से इसको जो है सॉल्व कर सकते हैं। ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप टेंथ में अच्छे से पढ़े होंगे तो आप आसानी से इन सवालों को बना सकते हैं। बाकी मैंने एक प्रॉपर जो है जनरल साइंस पे वीडियो बना के रखा, लास्ट में आपको वो भी वीडियो मिल जाएगा, यानी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप उसका लिंक चेक कर सकते हैं। अब हम बात करें रीजनिंग के बारे में, जो कि काफ़ी ह्यूज यहाँ पर क्वेश्चंस को लेकर के रखा है, जिससे तीस सवाल आपको देखने को मिलेगा। सबसे यहाँ पर पहला चैप्टर कौन सा है तो एनालॉजी, जिससे दो से तीन सवाल आपको देखने को मिलेगा। वहीं पर दूसरा चैप्टर है अल्फ़ाबेटिकल एंड जो है नंबर सीरीज, ये इससे जो है तीन से चार सवाल आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी जो है ज़्यादा सवाल इस चैप्टर से पूछे जाते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें कोडिंग डिकोडिंग के बारे में, इससे भी दो तीन सवाल देखने को मिलेगा। उसके बाद डायरेक्शन यानी दिशा के बारे में, इससे दो तीन सवाल आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर वेन डायग्राम जो है आप बना सकते हैं, इससे चार से पाँच सवाल आपको देखने को मिलेगा। वेन डायग्राम काफ़ी इंपॉर्टेंट है ग्रुप डी के एग्जाम के लिए। उसके बाद ब्लड रिलेशन हो गया, कैलेंडर हुआ, इन दोनों चैप्टर को आप देख सकते हैं, इससे भी दो तीन सवाल आपको देखने को मिलेगा। अगर इन टॉपिक्स को आप अच्छे से पढ़ेंगे तो यकीनन आपको सफलता मिलेगी। वो कहते हैं ना, परिंदे को मिलेगी मंजिल यकीनन, ये उनके फैले हुए पर बोलते हैं। अक्सर वो लोग खामोश रहते हैं ज़माने में जिसके हुनर बोलते हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक वीडियो को ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ आप उन दोस्तों को भी वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा जो कि ग्रुप डी का फॉर्म भरे हैं।